हाँ तो दोस्तों क्या हाल चाल तो भाई आज की इस वाली वीडियो में अपन बात करने वाले हैं X U V three X O के बारे में। तो भाई वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को भी लाइक कर दो, सारी डिटेल आज गाड़ी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अपन स्टार्ट करते हैं इस गाड़ी के फ्रंट से। फ्रंट में बात करें आपको जो है सबसे पहले हेडलाइट चेंज होती हुई देखने को मिलने वाली है। एक्चुअली ये गाड़ी का फेस लिफ्ट है और काफ़ी मेजर फेस लिफ्ट है क्योंकि आगे से पीछे से पूरी गाड़ी चेंज है और जो प्लेटफॉर्म है वो अपना एक्स यू वी थ्री हंड्रेड वाला ही है। हो सकता है इसके लॉन्च के बाद X U V three hundred discontinue हो जाए। करें अपन इस गाड़ी के बारे में तो फ्रंट में आप देखो भाई ग्लोसी पैनल आपको देखने को मिलने वाला है जो कि अपने हेडलाइट से दोनों हेडलाइट को कनेक्ट करेगा। और रियर की बात करें तो आपको जो पूरी एक जॉइंट टेल लाइट देखने को मिलने वाली है। साइड में कोई मेजर चेंज इस गाड़ी में नहीं आने वाला है। साइड में जो वही अलॉय आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाले हैं। सबसे मेजर जो चेंज इस गाड़ी में आने वाला है जो कि है इसके सनरूफ का। सबसे बड़ा सनरूफ पूरे सेगमेंट में Mahindra के रहा है, Skyroof आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। इंटीरियर में भी काफ़ी अच्छे अच्छे चेंजेस होने वाले हैं, जैसे इसका जो डैशबोर्ड है वो कंपनी एक बार चेंज कर देगी और जो इस डिस्प्ले आती थी जो भी प्रेजेंट मॉडल में आ रही है एक्स यू वी थ्री हंड्रेड में, वो थोड़ी ओल्ड स्कूल टाइप डिस्प्ले है, तो उसको चेंज करके एक टेन पॉइंट फाइव इंच की नई डिस्प्ले आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाली है। और जो बात करें पर इसके इंजन ऑप्शंस के बारे में, इंजन ऑप्शंस आपको वही देखने को इस गाड़ी में मिलने वाले हैं। ज़्यादा कुछ मेजर चेंज नहीं है, फेसलिफ्ट है। जो चेंजेस के बारे में तो कुछ टेक्नोलॉजी नई इंट्रोड्यूस हो जाएगी, Mahindra एडिनॉक्स इंट्रोड्यूस कर सकता है इसमें। काफ़ी ज़्यादा स्कोप है इस गाड़ी में। एक तो इसमें एडास लेवल टू देखने को मिल सकता है, टू नहीं तो वन तो आएगा ही आएगा, ये तो कंफर्म है। तो ये था इसका मोटा मोटी जो डिटेल थी मैंने आपको इस गाड़ी की बता दी है। तो आज की इस वाली वीडियो में इतना ही था दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then good bye.